नमस्कार अमरावती चिकली प्रोजेक्ट तीन के चैनेज संख्या 302 माकता कोपता तालुका खामगाओं में 45 मीटर स्टील इस्ट्रिंग बो गेडर को आज लांच किया जाना है भारती रेल के सेंटर्ल रेल डिविजन भुसावल के अंतरगत आने वाले खामगाओं चलम सिंगल अप डाउन रेल मार्ग के उपर यह ओ गडर लांच किया जाने वाला है इस गडर को पहले से ही थुड़ी दूरी पर रख कर अशेंबल कर लिया गया है और इस गडर को अशेंबल करने के बाद रेल ट्रेक के पास में दोनों तरफ CC क्रिप्ट ट्रसर के उपर रखे बिम पर ले आया गया है और अब इसे वायर रोप की मदद से बेंच मसीन के द्वारा खीच कर रेल लाइन या रेल ट्रेक के उपर ले आया जाएगा और उसके बाद दोनों तरफ के CC भाग को साथ में रख कर एरेक्शन किया जाना है यह सामने आप जो देख रहे हैं इस्टिंग गडर धीरे धीरे मूब हो रहा है वायर रोप जो आपको सामने दिखाई दे रहा है नीचे विंच मसीन की सहयता से खीचा जा रहा है संबंदित अधिकारी और इंजीनियर्स पूरे मुस्तैदी के साथ यहां पर दिखाई दे रहे हैं दिसार निर्देश देते हुए पूरी सेप्टी के साथ धीरे धीरे इस्टिंग गडर आगे की ओर खीचा जा रहा है वेंच मसीन वेंच मसीन को भी स्टेज बना कर रखा गया है और उसको मोटर की साहेता से रन किया जाता है और मोटर की सप्लाई डीजी सेट के द्वारा दिया जा रहा है दीरे दीरे आगे की तरब बढ़ रहा इस्टिंग गडर कौतुहल का महोल इंजीनियर्स मुस्तैद पूरी सेप्टी के साथ चोस के साथ गडर लांजिंग के लिए लगे हुए एक अतियंत जोखिम पूर्ण कारे है रेल ट्रैक के उपर किया जाना है ये इस्टील के भिम जो ट्रसर के उपर रखे गए है उनके उपर रेल ट्रैक बिछाई गई है रेल ट्रैक के उपर वील्स की मदद से वायर रोप के द्वारा इस गडर को धीरे धीरे खींचा जा रहा है और साथ में संबंदेत अधिकारी इंजीनियर्स टेकनिसियंस अपने अपने लाइन लेंद को सही करते हुए साथ में एक्सपर्ट्स वील्स को चेक करते हुए दिसा चेक करते हुए कितनी दूरी तक खिंच रहा है इसकी जानकारी एक दूसरे को देते हुए इस्टिंग गडर काफी नजदीक जहां लांच होना है जहां तक पहुँचना है उसके बहुत नजदीक पहुँच चुका है पूरा कौतहल पूर माहोल धीरे धीरे लच्छ की तरफ बढ़ता हुआ इस्टिंग गडर बहुत ही जल्दी ये इस्टिंग गडर अपनी लच्छ की तरफ पहुँच जाएगा अभी आप देख रहे हैं पीछे से काफी दूर आगे निकल गया है ट्रसर के उपर बिलकुल नजदीक आ चुका है वहाँ भी इंजिनियर्स मकैनेक टेंकनी सियंस इसकी दूरी का मापन कर रहे हैं सही दिसा की तरफ आगे बढ़ रहा है कि नहीं जाच किया जा रहा है साथ में बो के उपर भी कई लोग बैठे हुए हैं बगल में बैठे हुए हैं जो अपने अपने कारियों को अंजाम दे रहे हैं नीचे इंजिनियर्स, अधिकारी, गड़, इस पल के गवाह बने हुए हैं और देख रहे हैं सामने में इसका सेस भाग रखा हुआ है यह भी लांच हो जाएगा उसके बाद इसको इसके साथ जोड़ दिया जाएगा बहुत ही जल्दी यह अपनी लच्छ की ओर पहुंचने वाला है सिंगल रेल लाइन खामगाव चलम रेल मार्क पर इस्टिंग बोगडर की लांचिंग की जा रही है भारती रेलवे के बुसावर सेंट्रल डिविजन के इंतरगत यह काम किया जा रहा है NH-53 पुराना NH-6 के बाइपास पर बनने वाले इस आरोबी का काम काफी तेजी से पूरा किया जा रहा है बहुत जल्दी इस्टिंग गडर अपनी लच्छ तक पहुंच जाएगा धीरे-धीरे फिल्स पर रोब के द्वारा बेंच मसीन से खीचा जा रहा है और चुकि इतनी धीमे गती से इसको खीचा जाता है लाइन और लेंथ मिलाया जाते हैं इसलिए इसमें समय लगता है ये कई घंटो का काम होता है इसको बहुत ही साउधानी से आगे की तरब ले जाया जा रहा है क्रेन मुस्ताइद है इस्टाप मुस्ताइद है टेक्निसियन्स इंजीनियर्स सभी अपनी अपनी जिम्मेदारियों के साथ लगे हुए है अधिकारी गण भी इस उपलब्दी के गवाह बनने के लिए इंतजार में है इस सामने वी आकार में या उल्टा रखा हुआ यह आकार में जो आप देख रहे हैं इसको इस लांचिंग के बाद क्रेन की सहायता से जोड़ दिया जाएगा और फिर उसे इरक्षन किया जाएगा बहुत जल्दी गडर अपने लच्छ की ओर पहुँच जाएगा धीरे धीरे आगे की तरब बढ़ता हुआ इसकी लंबाई 42 मिटर की है और ये महाराष्ट के बुल्डाना जिले के तालुका खामगाओं के गाओं माक्ता कोक्ता निस्टल हाइवे नेच 6 नेच 53 के चैने 302 पे लांच किया जा रहा है खामगाओं नए बाई पास पर लांच किया जाने वाला आरोबी का इस्टिंग गडर बहुत जल्दी अपने लच्छ की तरब पहुँचने वाला है धीरे धीरे इंजिनियर और अधिकारियों के निर्देश में आगे बढ़ता हुआ इस्टिंग गडर पूरी तरह से साउधानी मुश्तैदी के साथ गडर को आगे बढ़ाया जा रहा है सिंगल रेल ट्रेक अप डाउन ट्रेक के उपर वील्स पर धीरे धीरे ये आगे बढ़ रहा है अभी आप थोड़ी दूरी से रिकार्डिंग होने के वज़ा से पूरी वील्स तो नहीं दिख रही है लेकिन अगर ध्यान देंगे तो सामने वील्स मूब करते हुए दिखाई देगी और रोप की साहता से धीरे धीरे आगे खिंच रहा है नीचे से सिक्रेप ट्रसर्स लगाए गया है जिनके उपर वीम टेमपरी वीम रखा गया है और उस बीम के उपर रेल ट्रेक की तरह वील्स लगा कर इसको आगे ले जाया जा रहा है बहुत नजदिक पहुंचते हुए पीछे से टेकनिसियंस, मकैनिक और इंजिनियर इसकी जांच करते हुए ट्रेक्स पर बराबर गड़र चल रहा है यह आगे पीछे हो रहा है इसका मापन करते हुए गड़र को अंतिम इस्तितिम में लाने की कोशिस में सभी इंजिनियर, अधिकारी, टेकनिसियंस और बहुत ही परिश्रम करने वाले यह मजदूर बेंच मशीन के सहता से रोप को धीरे-धीरे खीचा जा रहा है लगभग एक मीटर की दूरी और बची हुई है जो बहुत जल्दी कवर कर ली जाएगी बिल्कुल करीब पहुंचते हुए मापन के साथ धीरे-धीरे यह गडर अभी लच्छ की तरब पहुंचने वाला है अभी आप अगर ध्यान देंगे तो बहुत मामली दूरी रह गई एक सामने स्टापर बनाया गया है यह गडर जाकर उसे स्टापर को टच करेगा दोनों तरब यानि दो रेल ट्रैक के उपर इस्ट्रिंग गडर को खीचा जा रहा है दोनों तरब यह मैच करेगा जैसे ही स्टापर को टच करेगा यह लांचिंग का काम पूरा हो जाएगा बहुत सिग्र लगभग आधा मीटर की दूरी पर इस्ट्रिंग गडर बीचो बीच रेलबे लाइन के उपर पहुँच चुका है इंजिनियर्स और अधिकारियों की लगातार परिश्ट्रम का परिणाम बहुत जल्दी प्राप्त होने वाला है टेंप्रेरी बीम्स के उपर अपनी लच की तरब बढ़ता हुआ इस्ट्रिंग गडर बहुत ही कम समय में लच को प्राप्त करने वाला है मामली दूरी बची हुई है बहुत ही कम समय में ये अपने इस्टापर को टच करेगा इस्टापर को टच करते हुए एक तरब लगबग पहुँच चुका है टेक्नीसियन का इसारा रेट और हरे रंग के जंडे के साथ जिसा सोचक टेक्नीसियन माप करके अधिकारियों को जिसा निर्देश देते लेते हुए नेशनल हाइवे 30 अफ इंडिया P.I.U. अमरावती के अंतरगत निर्माडा धेन अमरावती चिकली पैके स्थिरी के खामगाउं बाइपास पर ये आरोबी का कार्य प्रगति पर है इस्टिल गडर लांचिंग का समय चल रहा है पूरी तरह से तनलाइता के साथ मन लगा कर सारे अधिकारी कर्मचारी लगे हुए है पूरी साउधानी के साथ इस्टिंग कडर पैंच मसीन जो आप सामने देख रहे हैं उसके साथ रोप लगाया गया है और रोप की द्वारा ही इसको खीच कर यहां तक लाया जा सका है बिलकुल लच्च की तरफ पहुँच चुका है मामली या कुछ अंतर है जिसको नापा जा रहा है और एक तरफ पहुँच गया है दूसरी तरफ भी पहुँचने वाला है दोनों तरफ से बात करते वे इसारा करेंगे जैसे ही पहुँचेगा आपको अवश्य इस खुशी का गवाह इस खुशी के मौके का गवाह बनने का अशर प्राप्त होगा बिलकुल लच्च की तरफ पहुँच चुका है मामली सी गैप्स हैं उसको पूरा करने की कोशिस में इंजिनियर्स लगे हुए है मिनिट भर के कम समय के अंदर उम्मीद है कि ये पूर्ण रोप से इसको लांच कर देंगे ये बहुत ही खुशी का पल पूरी तरह से मैच कर गया सारे करमचारियों ने इस बात की सूचना एक दूसरे को दे दी सामने रेलवेक अधिकारी और उच्च अधिकारी इंतजार में है सारे अधिकारियों की उपस्तिती में 42 मीटर इस्टील इस्ट्रिंग बोगेडर की लांचिंग सफलता पुरुवक संपन्न हो गई धन्यवाद नवस्कार चैह